सं 1857 की क्रांती का दमन करने में अंग्रेजों को लगातार सफलता मिल रही थी इसका मुख्य कारण था हमारी आपसी फूट और हमारे ही लोगों द्वारा अंग्रेजों की मदद जासी के किले पर लहराता स्वाधीनता का हरा जंडा अंग्रेजों की आँख का कांटा बना हुआ था छे जन्वरी 1858 को सरहुरोज एक विशाल से न लेकर मौँ छावनी से जासी के लिए रवाना हुआ रास्ते में रायगर्ट, सागर्ट, बानपुर, चंदेरी आधी विजय करता हुआ वो बीस मार्च को जासी के पास पहुँचा जासी में उस समय मध्य भारत के क्रामतिकारियों का केंद्र था और रानी लक्षमी बाई के साथ आसपास के अनेक वीर क्रामतिकारी मौजूग थे रानी लक्षमी बाई को जैसे ही सरहुरोज के आने की खबर मिली उन्होंने जहांसी के आसपास का तमाम इलाका खाली करवा दिया जिससे शत्रू को रसत आदी ना मिले लेकिन कुछ राजाओं ने अंग्रेजू की इतनी मदद की कि उन्हें जहांसी तक पहुँचने में कोई कठिनाई नहीं हुई मुधर राणी जहांसी का होसला बुलंद था वो ना सिर्फ क्रांती कारियों का नित्रत्व कर रही थी बलकि हर काम के निगरानी भी खुद ही करती थी उनके साथ पुरुश वीर ही नहीं बलकि महिलाएं भी थी जो युद्ध कला में प्रशिक्षन ले रही थी और मोर्चे बंदी में बड़ी तेजी से काम कर नहीं थी 24 मार्च 1858 को जहांसी की प्रसग्ध तो घन गरच ने अंग्रेजों की सेना पर गोले बरसाने शुरू किये 25 मार्च को अंग्रेजों ने भी जवाबी हम न किया 26 मार्च को कमपनी की सेना ने शहर के दक्षणी फाटक पर इतनी जबरदस्त गोलाबारी की कि जहांसी की तोपों को भेर जाना पड़ा तब पश्चिमी फाटक के तोपची घुलाम गौस खाने अपनी तोप का मूँ अंग्रेजी सेना की ओर कर दिया गौलाम गौस खान की गौलंदाजी के सामनी कमपनी किसेना नहीं ठहर सकी और उसकी तोपें चुप हो गए गौलाम गौस खान की इस बहादुरी से खुश होकर रानी ने उसे सोने का कड़ा इनाम दिया था 28 और 29 मार्च को भी जहांसी की तोपों ने दुश्मन को भारी नुक्सान पहुँ जाया किन्तु अगले ही दिन अंग्रेजों की तोपों ने नगर की दिवार का एक हिस्सा तोर दिया इससे जहांसी की सेना का मनोबल थोड़ा कमजोर तो हुआ लेकिन रानी के नित्रत्व में रात और रात ग्यारा मिस्त्रियों ने कंबल ओड़कर दिवार को ठीक कर दिया अंग्रेजों ने भी पूरी ताकत से अपना आख्रमन शुरू कर दिया। दोनों और के लोग मारे गए। फिर भी रानी लक्ष्मी बाई सभी मोर्चों पर खुट जाकर सेनिकों का होस्ता बढ़ा रहे थी। तीन अप्रेल को छांसी के स्थिती कमजोर होने लगी। अंग्रेजों की विशाल सेना और गोला बारूत के आगे क्रांतिकारी सेना का टिक पाना मुश्किल हो गया। फिर भी रानी घोडे पर सवार होकर अपनी सेना के सिपाहियों और अपसरों के होस्ते बढ़ा रही थी। और बिजली की तरह सभी मोर्चों पर पहुँचकर जरूरी आदेश दे रही थी। उस दिन शहर के सदर दर्वाजे पर अंग्रेजों ने भारी मोर्चा बंदी की थी। नगर की दिवार पर सीढ़िया लगा ली थी और उनसे चड़कर अंदर आने की कोशिश हो रही थी। किंतु जासी की दीवारों से गोलों और गोलियों की इतनी जबरदस्त वचार गुई कि अंग्रेजों की सेना को पीछे हट जाना पड़ा। किन्तु उधर दक्षणी दर्वाजे पर किसी विश्वास खाती ने द्वार खोल दिया और अंग्रेजों की सेना नगर में विजय का डंगा बजाती हुई खुश गए रानी ने किले की दिवार पर से नगर निवासियों पर कंपनी की सेना के जुल्म देखे उन्होंने तुरंद एक हजार सिपाही लिए और मुकाबले के लिए बढ़ी अब तलवारों और बंदूकों की लड़ाई शुरू हो चुकी था रानी ने इतनी बहादुरी से युद्ध किया कि अंग्रेजी सेना को पीछे हटना पड़ा किन्तु रानी के कई वीर सरदार और बहादुर तोप्ची इस युद्ध में मारे गए उधर उत्तर दिशा का सदर दर्वाजा भी खुल गया और कम्पनी की सेना वहाँ से आगे बढ़ने लगी रानी ने सोचा कि विश्वास घादियों के कुछक्र के कारण अब और यहां ठहरना संभव नहीं रह गया है इसलिए यहां से निकल कर कहीं और जाएं और वहां से क्रांटी का संचालन करें उसी रात को रानी लक्ष्मी बाई ने जहांसी छोड़ने का निश्चे किया उनकी दो सहेलियां सुन्दर और मुंदर और दस-पंद्रा सवार भी उनके साथ जाने को तैयार हो गए आधी रात के समय रानी ने अपनी पीच पर दत्तक पुत्र दामोदर राव को बांधा और कले की दिवार से हाथी की पीच पर कूत पड़ी उनका प्यारा सफेद खुड़ा तैयार था साथ जाने वाले वीर भी तैयार थी अब रानी कालपी की ओर बढ़ी उधर लेटिनेंट बोकर को जैसे ही पता लगा उसने रानी का पीचा किया सवेरा हुने तक रानी मांडेर गाउन पहुची जहां दामोदर राव को दूद पिलाया किन्तु तब तक पीचा करते हुए लेटिनेंट बोकर के आने की खबर मिली जब लेटिनेंट बोकर और रानी का आमना सामना हुआ तो रानी ने अपनी तलवार के एक ही बार से उसे मार किराया अंत में उसके साथी भी सिर पर पैर रख कर भागी सारा दिन और आधी रात तक लगातार दोड़ता हुआ रानी का घोड़ा कालपी पहुचते पहुचते ही गिर कर मर गया रानी को इससे बहुत दुख हुआ कालपी में उस समय नाना साहब के भतीजे राव साहब और सेना पती तात्यटों पे मौझूद थे रानी ने उनके साथ बैच कर सारी स्थिती पर विचार किया अधर बान्दा के नवाब, शाहगड़ और बानपुर के राजा भी अपनी अपनी सेना लेकर कालपी आ गया सरहिरोज अपनी सेना लेकर कालपी आ गया वहाँ रानी के नित्रत्व में क्रांती करी सेना ने घमासान युद्धू किया अंग्रेजों की सेना के होसले कमजोर पड़ गए, किन्तु उन्होंने संगठित होकर फिर से हमला किया और क्रांतिकारी सेना को हार कर पीछे हटना पड़ा 24 मई को कमपनी की सेना ने कालपी में प्रवेश किया रानी लक्ष्मी बाई अपने साथियों को लेकर कालपी से निकल नहीं उधर तात्य टोपे चुपचाप ग्वालियर पहुंचे और सिंधिया की सेना तथा ग्वालियर की जनता को क्रांति सेना का साथ देने के लिए तैयार कर लिया गोपालपूर में तात्य टोपे ने रानी लक्ष्मी बाई और राव साहब को बताया कि ग्वालियर की सेना की मदद से हम कंपनी की सेना को हरा सकते हैं ग्वालियर पहुंचने पर ख्रांतिकारी सेना का बड़े हर्श से स्वागत हुआ ग्वालियर की ख्रांतिकारी सेना ने पूरी मदद की तयारी कर रखी थी तीन जून 1858 को ग्वालियर के फूल बाग में बहुत बड़ा दर्बार हुआ इस दर्बार में रुहेला राजपूत और मराचा पल्टने भी मौजूद थी नाना सहाब के भतीजे राव सहाब को पेश्वा का प्रतिनिदी मान कर सम्मानित किया गया तात्या ठोपे को प्रधान सेना पती बनाया गया और 20 लाख रुपए सेना में बाढ़े गया उधर सरहिरोज ने निश्चे किया कि इस समय तुरंट गौलियर पर हमला करना चाहिए उसे तात्या ठोपे की संगठन शक्ती का सबसे ज़ाधा डर था इधर राणी लक्ष्मी बाई ने राओ सहब आदी सभी को चेतावनी दी कि ये समय फुर्सत में बैठने का नहीं है बलकि सेना को मुकाबले के लिए संगठत करना जरूरी है किन्तु राणी की इस सलाह पर उन लोगों ने धान नहीं दिया आखिर सर्हुरोज अपनी सेना लेकर ग्वालियर पहुँच गया क्रांतिकारी सेना तयार नहीं थी फिर भी तात्या टोपे ने आगे बढ़कर मुकाबला किया किन्तु क्रांतिकारी सेना हार गया 17 जून 1858 को राणी लक्ष्मी बाई और सेना पती जर्नल स्मित का मुकाबला हुआ राणी की दोनों सहेलिया सुन्दर और मुंदर भी साथ थी स्मित ने कई आक्रमन किये किन्तु राणी लक्ष्मी बाई ने हर बार उसे पीछे ख़देर दिया इतिहासकार लिखते हैं कि उस दिन सुभा सिर्शाम तक राणी लक्ष्मी बाई घोड़े पर सवार युद्ध भूमी में अध्वुत वीर्ता के साथ लड़ती रही और विजय है 18 जून को जर्नल स्मिथ और अधित सेना लेकर फिर से गौलियर के पूर्वी फाटक पर पहुंचा उस दिन दरसल अंग्रेजों ने कई मूर्चे खोल दिये थे इस बार जर्नल स्मिथ के साथ सर यूरोज भी था कहते हैं उस दिन सवेरे जब रानी अपने दोनों सहेलियों के साथ शर्वत भी रही थी तो खबर आई कि कंपनी की सेना बढ़ी चलिया रही है बहुत बढ़ी फौज है रानी ने तुरंथ शर्वत का कटोरा फेंग दिया और युद्ध के लिए निकल पड़ी एक अंग्रेज प्रत्यक्ष दर्शी लिखता है तुरंथ सुन्दर रानी मैदान में पहुँच गए उसने बार बार तुफानी गती से सरहुरोज की सेना पर हमला किया लेकिन उसके सेनिकों की तादाद लगातार कम हो रही थी आखिर रानी लक्ष्मी भाई चारों ओर से खें गया लेकिन रानी ने फिर भी मकाबला किया उस समय रानी की दो सहीलिया और दस पंदरा सवार ही शेश थी रानी तलवार से अपना रास्ता साफ करती हुई आगे प लेकिन आगे नाला आ गया और रानी का घोड़ा नया था उसने बहुत कोशिश की कि घोड़ा नाला पार कर जाए लेकिन घोड़ा अड़ गया तब तक पीछा करते हुए अंग्रेज सैनिक वहां पहुँच गया तभी एक अंग्रेज सैनिक ने पीछे से रानी के सिर पर वार किया सिर का दाहिना भाग अलग हो गया फिर भी रानी ने गूंकर एक वार में ही उस सैनिक को मार दिया तभी एक और वार हुआ और रानी खून से लट पर भुगे घोड़े से गिर्ते गिर्ते भी रानी ने उस अंग्रे स्थैनिक को भी मार दिया तब तक रानी लक्ष्मी भाई का वफादार नौकर राम चंद्र राव देशमुक पहुच चुका था घायल और बेहोश रानी को उठा कर वो पास ही एक सादू की कुटिया में ले गया ताकि उनका मृत शरीर अंग्रेजों के हाथ में लगे झाल